हेलो एवरिवान आज हम लोग गाओ गए हैं पूरा एंड तक वीडियो देखिएगा बूत मज़ेदार वीडियो है हेलो एवरिवान आज हम लोग जा रहे हैं अपना गाओ वाला ससुराल मेरे ससुर जी का गाओ वाला घर बहुत सुन्दर है जरूर देखिएगा पूरा विडियो हम लोग पूरा खेट सब कुछ दिखाएं है अभी हम लोग मिठाई खरीद के फिन निकल पड़े अपना सफर के लिए और हेलमेट तो जरूरी है काड़ी चलाते टाइम सब कोई हेलमेट पहनिएगा नहीं तो पुलीस भी पकड़ेगा और सर भी फूट जाएगा गिरने से इसलिए हेलमेट जरूरी है देखिए कितना सुन्दर रोड हम लोग एकदम धूरूप से बचने के लिए चस्मा अस्मा पूरा पहन लिए है विजा रहे मस्ती करकर के की देखिए कितना सुन्दर सुन्दर रोड है यह जए कितना सुन्दर बास का बगान है यहां से बास्का सप्लाइ भी किया जाता है देखरें कितना सुन्दर जगा ही ह grammar हम लोग एक तो गाओं से पार हो रहे थे यहां बूद बड़ा मार्केट लगता है थोड़ा सा भी रूके हैं रेश्ट ले ले रहे हैं थोड़ा सा नजारे का नजारा का मजा लेंगे हमलों का रेश्ट टाइम खतम हुआ बूचरा फोटो भी ले लिए अभी फिर निकल पड़े चलिए और आदा गंटा का सफ़र है बैड गए गाड़ी में चलिए चलिए अभी हमलों इधर से अभी निकलने वाले हैं डिखिए हमलों अभी अंदर का रोड तरब से आ रहे थे फिर हाइवे पकड़ लिया भी हाइवे से हमलों का गाउं ज्यादा दून नहीं है थोड़ा देर में हमलों फिर अपना गाउं का रास्ता में चले जाएंगे फिर हाइवे क्रोस करके देखिए अब ये रहा हमलों का गाउं का रास्ता चारो तरब हरा भरा हरा भरा ना दुखिए चारो तरब हरियाली इदर पानी का विवत्ता है तो टाइम खसल होता है इदर भी देखिए हरियाली इस तरब भी अब लुचार है पीच करोजने इतना सुन्दर हरियाली इतना अच्छा नजारा किसको पसंद नहीं है हम लोंग तो इहां रहते नहीं है क्योंकि पापा हम लोंग के मतलब मेरे ससूर जी वो टीचर थे इसलिए जहां अभी रह रहे है उधर ही घर बना लिए अब यहां पे चाचा जी रहते हैं वही सब कुछ समालते हैं हम लोंग कभी कभी छुट्टी मनाने आ जाते हैं घूमने के लिए देखिए कितना अच्छा गाई बकरी सब मस्त से घूम रहे हैं उनके पीछे देखिए उनके मालिक जा रहे हैं देखके ही लग रहा है मालिक है वो तो बड़ा से टोपी लगा लिये हैं हम लोग और कुछ ही देर पहुचने वाले हैं गाउं मेरे और थोड़ा ही देर में पहुचने वाले हैं बस्ता जाम एक नट उनका प्यारा सकाओं गाड़ी टांटे कोड़वेता लो तो कोड़वेता लो तो कोड़वेता बलगो ये रहा हैं उनका जार झार कोड़गे पाड़ा कोड़पेसा हैं जास्ता फड़ैं वी य